सामलेकूम हलो बेकर्स वेलकम बक तु निशास वर्ल्ट आपके जैक किजिए शेयर किजिए सब्सक्राइब किजिए अगर आप मेरे चैनल पर नहें तो आलवला आप्शन को भी किजिए आपके मेरे लेटेस व्यडियों आपके सबस्टे आए ह् मैंने कि एक शिलिकून ब्रूश ले लिए है श्लिकॉन ब्रूश ले लिए जिसका परफेक्ट आइसिंग नहीं होते है उस writes के लिए बहुत होओं नहीं बहुत ही आसाना度 जोãy रॉदिकनर्स है उसल्म के लिए ऐद्वी डेकॉरेशन वीडियो हिए तेक्षर दे दिय तोड़ा विपिंग क्रीम ले लिया है एक बॉट में 11 में उसमें पिंक कलर मैं अड्कि पासरे करोंगे बहुती सुन्दर सा रिबिन फॉर्म में एक डिजाइन बनता है देखिए आपको पूरा केक का टॉप को कवर कर देना है एकदम सुन्दर सा फ्लावर का डिजाइन बनता है यह एंडिंग में आप देख सकते हैं आपको यू में कर यू बनाते हुए केक को कम्प्लीट करना हो आप देख सकते हैं मैंने बता रही हो आपको कैसे बनाने हैं फर्स्ट लेयर हम कंप्लीट करेंगे देखे आप देख सकते हैं फर्स्ट लेयर में कंप्लीट कर दिया वैसे ही आपको सेम सेकें लेयर भी वही सेम डिजाइन में कंप्लीट करना है आपको वैसा पूरा केक का बनानें जो बिगनेर है उनका यह तो बहुत ही एजिय अगर मैंसें निचेशे डिजाइन बनाऊंगी मैं यहां पालस डिजाइन दे रहे हो आखे सकते। पाइपिंग बैंग में विपिंग क्रीम को डालके टिप को कट करके पल्स डिजाइन बना देंगे बहुती सिंपल एंड बहुती इजी डिजाइन है और दिखने में भी बहुती सुन्दर लगता है अब देख सकते हैं चले कंप्लीट कर लेंगे इसको देखें मैं नीचे चोको चिप्स डालने के बाद एकदम फ्लावर बन जाएगा देखें मैं आपको ऊपर का शॉट दिखाती हूँ देखेंगा इदिके मैं ने डाल दिया डार्क चोको चिप्स अब उपर से देखेंगे आप देख सकते हैं एक फ्लावर का डिजाइन बन गया है आप लोको मे 12 खूच डाल से संदेखें और इंक उम जाय। कर दिखिए ने यूर स्थीर में अपक